है गाइस वेलकम टू फाइप मिनिट स्टॉक एनालिसिस वीडियो जहांपर हम पाँच मिनिट के अंदर किसी भी स्टॉक का एनालिसिस करते हैं और यह देखने की कोशिश करते हैं कि रिसेंट में हमको कहां ट्रेड मिल सकता है और उस ट्रेड के पीछे का लोजिक क्या है और सबसे इंपोर्टेंट बात हम किसी भी इंडिकेटर का यूज नहीं करते हैं सिर्प प्राइस एक्षन को यूज करके पूरा एनालिसिस करते हैं और इस ट्रेड को एक्जेक्यूट करते हैं सो गैचार बीना टाइम वेस्ट के हम वीडियो को करते हम स्टार्ट हम आज चुके एससी के विकली टाइम फ्रेम के चार्ट के अपर यहां पर हमारा एक काफिशान था छोटा सा एक स्विंग ट्रेड हमारे लिए बने गया सबसे पहले मैं इसका विकली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा है और मैं इसके अगर लॉंग टर्म ट्रेंड की बात करूँ तो आप देख सकते हो कंटिन्यूसली बुलिश ट्रेंड है इसमें कभी भी वेरिस सिग्नल हमको इसमें नहीं देखने को मेला है अब मैं इसका चार्ट लगा हूं यहाँ पर मैं इसका requiring चार्ट लगा हूं को मिल रही है यह जो नीचे सेी हैली हुई है कोरोना के बाद से ख़ो किती सहांद इसमें शानदह करने wa随 लाइट की अब यहां से यहाँ से नीचे से इतने वोल्यूम के साथढ़ business बाइंग हुई है तो वो इतने इमीजेटली हमारी सेलिंग नहीं देखने मुलीगी तो अभी रिसेंट में उसके बाद क्या करो देखो यह जो रेली यहां तक हुई उसके बाद प्राइस यहां से थोड़ा सा साइडवेस हो चुकी यानि कि प्राइस एक जो एक चैनल के नजरा है तो इससे हमको क्या पता चल रहा है कि यहां पर जो लोग है वो ज्यादा इंट्रस्टेट नहीं है यानि कि ना तो प्राइस को नीचे ले जाने में अभी इंट्रस्टेट ना ही ज्यादा उपर ले जाने में इंट्रस्ट यानि कि जो प्राइस जहां पर चल रही सस्टेनेबल एक चेनल के अंदर प्राइस टेट करी राइट यह चीज आई होप कि आपको समझ में आएगे अब मैं इसका थोड़ा सा अपन को कहा बेनिफिट होने वाला इसका वो अब हम देखेंगे इसका डेली टाम फ्रेम का चार्ट लगा रहा हूं तो यहां पर आप देख सकते हो कि कुछ इस टाइप का पैटन हमको देखने को मिल रहा है मैं थोड़ा सा आपको ड्रोइंग करके दिखाता हूं zone create करके दिखाता हूँ right so देख सकते हूँ यहाँ पर कुछ इस type का pattern हमको इस में देखने को मिल रहा है so थोड़ा सा मैं इसको exist कर लेता हूँ ठीक है और नीचे में same चीज आप देखोगे तो यहाँ से continuously हमको नीचे में फिर देखने को मिल रही उपर में भी कुछ इस type का pattern आपको देखने को मिल रहा right so अब यहाँ पर हमारा trade केसे बनेगा वह इंपोर्टेर लेवल है recent में हमको trade केसे मिलने वाला right तो सबसे पहले मैं कुछ एरो से आपको दिखा देता हूँ तकि आपको पता चल जाए कि फिर आपको exit कहा करना है आपका target point क्या होना चाहिए यहाँ पर आप देखोगी कि मैंने कुछ rate arrow से आपको दिखा है कि जब भी price ने इस level को हीट किया है उपपर वाले zone को वहां से कुछ इस type का pattern है थोड़ा सा में इसको उपर नीचे exist कर लेता हूँ तो यह जो लेवल आपको दिख रहे हो काफी strong resistance लेवल था इस लेवल को भी जब भी price ने हीट किया है हमको starting में हमको continuously से लिंग देखने को मिली और जब भी breakout हुआ उसके बाद इसमें चांदार रेली इसके उपर हमको देखने को मिली राइट जब भी देख सकते हो पहले यहाँ पर रजिस्टेंस फेस किया उसके बाद रेली हुए नहीं कि हर बाद एक W पेटन इसने बनाया राइट सो रिसेंटली देखोगे तो यहाँ पर अगेन यहाँ पर एक breakout हुआ इस जोन के उपर यानि कि 2325 के उपर या फिर 2330 के उपर एक हमको breakout यहाँ पर देखने को मिला है आज की केंडल है और सेम चीज़ का अगर आप volume देखोगे तो काफ़ी heavy volume के साथ यहाँ पर हमको breakout होता यानि कि एक अच्छे volume के साथ अब एक insight point और बता दो कि यह sustain करने वाला है यहाँ नहीं करने वाला है उसके पीछे का reason में आपको दिखा देता हूँ राइट तेको इससे पहले क्या हुआ है कि यहाँ पर breakout होने से पहले कुछ consolidation हमको देखने को मिला यह यह जो आप देख प resistance या support level के पास में price weight करती है और उसके बाद अगर वो breakout लेती तो वो definitely sustain करता है राइट तो इस ताइप से देख सकते हो काफी strong यहाँ पर breakout हुआ तो यहाँ पर हमारे काफी शांदर trade बनने वाला है तो यहाँ पर हमारी entry हो सकती stock के अंदर यहाँ यहाँ पर हम next day entry ले सकते ह आपका इस zone के नीचे होना जी वो मैं आपको accurate दिखाऊंगा फिलाल में आपको ऐसी दिखा रहा हूँ और target simply आपको उपर वाले zone तक होना जी हूँ कि अच्छे volume के साथ breakout हुआ तो दो बारा price next next अगर मैं price की बाद को तो आप price देख सकते हो कहा हीट करने वाली उपर वाले swing trade के लिए right almost 11% 12% का हमारा target है risk है मेरा 3-4% हमारे जो risk reward के अगर मैं बाद को उसके लिए में आपको क्या करूंगा hourly time frame पर ले जाऊंगा और वहाँ पर हमारा accurate stop loss कहा होना चाहिए वो मैं आपको दिखाऊंगा right सो यहां पर देख सकते हो price हमारा जो stop loss होना चीए वो stop loss होना चीए यहां पर राइट यह जो आपको नीचे में accumulation देखने को मिल रहा है जो नीचे में थोड़ा सा consolidation देखने को मिला है यहां पर हमारा stop loss होगा almost 227 के आजपास आप अपना stop loss set कर सकते हो अगर 227 का level नीचे की ब्रेकडाउन देता है 227 से price नीचे जाती है तो फिर आप अपने इस stock के अंदर stop loss ले सकते हो और उसके बाद जो है आपको इस टोक से exit कर जाना है ऐसा नहीं कि stop loss हीट हो जाए और हम उसके बाद भी stock के अंदर बने रहे कि वहां से उपर जाएगा उपर जाएगा हमको एस यह हमारा target level होना होला है stop loss आपको मैंने दिखा दिया कुछ इस type का pattern आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा यहां से already अभी bullish momentum में दिख रहा है stock कुछ इस type से चलेगा दोबरा price इसी level को test कर सकते ठीक है तो हमको हमारा target उपर वाले zone तक ही रखना अगर उसके बाद भी अगर breakout मिलता तो definitely हम इसी stock को ट्रेल करते जाएंगे इसी में मतलब इसी stock इसी जो यह जो trade हम लेंगे इसी को हम थोड़ा सा और लंबा खीच सकते रहे लेकिन वो अगर हमारे direction में चलता है तभी हम इसको लंबा खीचेंगे अदर्वाइस हमको तुरंथ ही exit कर जाना है हमको wait नहीं करना stop loss ही होने के टोटा stop loss ले सकते हो दोबारा जब price bullish momentum दे तब आप दोबारा entry कर सकते हो रहे आई होप की पूरा यह चीज आपको समझ में आएगी यह वीडियो आपको कैसा लगा comment box में जरूर बता है इसे latest logical trading videos के लिए चैनल को subscribe करके bell icon को hit करे ताकि ऐसे analysis वीडियो आपको time पे मिलते है झाल को